ये कीमत भी अदा करे हैं हम बदुरुस्ती ए होशो हवास, तेरा सौदा करने वाले दीवाना भी होले हैं। कवि कहते हैं कि यहाँ पर प्रेमी जो है अपनी प्रेमिका से ये कहता है कि वो अपने प्रेम के लिए ये कीमत भी अदा करने को तैयार है, क्योंकि वो अपने प्रेम की खातिर अपने होशो हवास में रहकर और अपने विवेक से काम लेते हुए बदरुस्ती ए होशो हवास, यानी होशो हवास में रहकर, होश में रहकर और विवेक के साथ, विवेक यानी बुद्धि का इस्तेमाल करते हुए वह इस सौदे को करने के लिए भी तैयार है कि ज़माना इस व्यवहार के लिए उसे दीवाना भी कहेगी, लेकिन वो दीवाना कहलवाना भी पसंद करेगा। और दीवाना कहलवाना समाज की नज़र में पागलपन की संज्ञा की तौर पर लिया जाता है। तो एक तरीके से यहाँ पर वो नकारात्मक अर्थ लेते हुए है, इसलिए प्रेमी जो है अपनी प्रेमिका से कहता है कि मैं ये सौदा करने को भी तैयार हूँ और मैं सौदा करने वाला हूँ, इसी के लिए मैं अपने प्रेम की खातिर ये सुनने को भी तैयार हूँ ज़माने से कि मैं दीवाना हूँ। ये कीमत भी अदा करे हैं हम बदरुस्ती ए होशो हवास। इस कीमत को भी अब हम अदा करते हैं अपने प्रेम के लिए, पूरे होशो हवास में रहकर और विवेक से काम लेते हुए, और तेरा सौदा करने वाले दीवाना भी होले हैं। और इस तरीके से हम सौदागर होने के कारण, इस सौदे को करने के कारण समाज से दीवाने की संज्ञा लेने को भी तैयार हैं। तेरे गम का पासे अदब है, कुछ दुनिया का ख्याल भी है, सबसे छिपा के दर्द के मारे चुपके चुपके रोले हैं। अब यहाँ पर कवि बताते हैं कि एक प्रेमी जो है वो अपनी प्रेमिका से कहता है कि तुझसे मिला जो मुझे गम है या विरह है, उसका जो गम है मुझे, या फिर तुम्हारे गम से मिलने वाली जो तुम्हें पीड़ा मिल रही है उसका भी मुझे सम्मान है। पासे अदब यानी मुझे उसका सम्मान है, उस दर्द को मैं समझ सकता हूँ, लेकिन कुछ दुनिया का भी ख्याल है और मैं क्योंकि एक सामाजिक प्राणी हूँ इसलिए मुझे इस समाज का और इस दुनिया का भी ख्याल है, और इसलिए वह प्रेमी सबसे छिपा के दर्द के मारे चुपके चुपके रोले है। इसलिए वह अपने दर्द को, अपनी पीड़ा को किसी से बांटता नहीं है और चुप चुप के रो लेता है, जिससे कि समाज जो है उसके इस दुख को, पीड़ा को मजाक ना बना ले।
तो तेरे गम का पासे अदम है, मुझे तेरे गम का, तेरे दिए हुए गम का भी सम्मान है और साथ ही मुझे इस दुनिया का भी ख्याल है। और सबसे छिपा के दर्द के मारे चुपके चुपके रोले हैं। और इसी के लिए मुझे, क्योंकि अपने प्रेम से मिलने वाली हर एक चीज़ की का जो है वो सम्मान है, इसलिए उस सम्मान की खातिर मैं उस प्रेम से मिलने वाली दर्द पीड़ा को भी किसी से नहीं बांटता और संसार में, दुनिया में किसी से उसको साझा नहीं करता, सबसे छिपा के रखता हूँ, जिससे कि कोई उसको मजाक के रूप में ना ले ले या मजाक का पात्र ना बना दे, इसलिए वह चुपके चुपके रो लेता है। फितरत का कायम है तवाजुन आलमे हुस्नो इश्क में भी, उसको उतना ही पाते हैं खुद को जितना खोले हैं। अर्थ, शब्द के अर्थ के साथ समझने से पहले ये जो किस विषय को लेके चल रहा है वो समझ लेते हैं। यहाँ पर कवि बताना चाहते हैं कि जो इश्क और हुस्न है वो तभी तक कायम रहता है जब तक हम इसमें अपना संपूर्ण नहीं इसमें गवा देते। कहने का अर्थ है कि कोई भी चीज़, वो चाहे हुस्न हो चाहे इश्क हो, और इसके अलावा भी दुनिया में बहुत सारी चीज़ें हैं, जब आप किसी भी चीज़ को अपना हंड्रेड परसेंट देते हो तो ही वो हमें मिलती है। तो यहाँ पर जो कवि हैं वो ये बताते हैं कि हुस्न और इश्क की दुनिया में, संसार में, आलमे हुस्नो इश्क में भी, हुस्न और इश्क की दुनिया, आलमे मतलब दुनिया में, फितरत का कायम है तवाजुन। फितरत यानी व्यवहार का, आपकी हरकतों का कायम है तवाजुन, संतुलन, यानी कि जो हुस्न हुस्न और इश्क का संसार है वो आपकी फितरत का ही कायम है, जिससे कि उसमें संतुलन बना रहता है। और वो संतुलन तभी बना रहता है जब हम उसको उतना ही पाते हैं जितना उसको खो, उसमें अपने आप को स्वयं को खोते जाते हैं। खोते जाते हैं मतलब अपनी मेहनत का सौ प्रतिशत देना, उसके लिए हर एक वो चीज़ करना जिससे वो चीज़ कायम रहे। और हुस्न यानी आपका शारीरिक सौंदर्य है और इश्क जो कि वो प्रेम है, वो स्नेह है जो प्रत्येक व्यक्ति पाना चाहता है। और ये आपको उतना ही मिलेगा जितना आप इसके लिए स्वयं को गंवाते जाएंगे इसमें। तो फितरत का कायम है तवाजुन, फितरत का व्यवहार का, आपके व्यवहार का कायम है तवाजुन, संतुलन बनाए रखने के लिए। कौन? हुस्न और इश्क के संसार में भी। क्यों? क्योंकि हमें वो उतना ही मिलता है जितना हम इसमें खोते जाते हैं। तो हुस्न और इश्क के संसार में हमें स्वयं को उतना खोना पड़ता है जितना हमें उसे पाने की चाहत होती है, और वो इसी फितरत का और इसमें संतुलन बनाए रखने का कायम है।
आबो आब अशआर न पूछो, तुम भी आंखें रखो हो, ये जगमग बैतों की दमक है या हम मोती रोले हैं। आबो आब चमक दमक, अशआर जो है वो शेर है और आंखें रखना मुहावरा, जगमग यानी वही चमक दमक, बैत मतलब वही शेर और मोती यानी मोती ही है। तो अब यहाँ पर कवि कहते हैं कि आबो आब अशआर न पूछो, तुम भी आंखें रखे हो, ये जगमग बैतों की दमक है या हम मोती रोले हैं। कवि कहना चाहते हैं कि ये जो मेरे शेर हैं, गज़ल हैं, ये इनकी चमक है जिससे कि तुम प्रभावित हो रहे हो, इससे आकर्षित हो रहे हो, या फिर ये मेरे आंखों से गिरने वाले मोती के समान आंसू हैं। कहने का अर्थ है, कवि ये कहना चाहता है कि कोई भी शेर हो, गज़ल हो, पंक्ति हो, कविता हो, वो तभी लोगों को अपनी ओर खींचती, आकर्षित करती है जब वो दिल से निकली होती है। और दिल से निकलने का मतलब कि लिखने वाले ने उसको महसूस किया हो। तो कवि यही कहना चाहते हैं कि तुम भी आंखें रखते हो, यानी तुम्हें भी ये परखने की क्षमता है और तुम उस क्षमता को आंख से इसको आंको कि क्या ये सिर्फ इन शेरों की चमक दमक है या फिर ये मोती हैं जो हमारी आंखों से लुढ़क जाते हैं, यानी ये हमारा दर्द है जो हमारे हृदय से निकल रहा है और इन्होंने शेरों और गज़लों का रूप ले लिया है। तो आबो आब चमक दमक अशआर ना पूछो, यानी शेरों के चमक दमक का, शेर जो हैं उनकी चमक दमक को मत पूछो, तुम भी आंखें रखते हो, यानी तुम्हें भी इन्हें परखने की क्षमता होनी चाहिए और है, तुम भी देख सकते हो उन्हें बारीकी से, गहराई से कि ये जगमग बैतों की दमक है, यानी ये इन गज़लों की चमक दमक है, या फिर ये हमारे हृदय का दर्द है जो इसमें उतर आया है। ऐसे में तू याद आए है अंजुमने मय में रिंदों को, रात गए ग, रात गए गर्दू पे फरिश्ते बाबे गुनाह जग खोले हैं। कवि कहते हैं कि प्रेमी को अपनी प्रेमिका इस तरीके से याद आती है जिस तरीके से शराब खाने में बैठा शराबी शराब को याद करता है, वैसे ही जैसे रात को जो फरिश्ते हैं वो सभी लोगों के जो गुनाह हैं उनका अध्याय खोले बैठे हैं। ऐसे में तू याद आए है अंजुमने मय, अंजुमने मय यानी कि उसी शराबी की तरह जो मयखाने में बैठा है, यानी शराब खाने में बैठा है। रिंदो यानी शराबियों की तरह। रात गए गर्दू, गर्दू यानी आसमान, फरिश्ते यानी ईश्वर, बाबे गुनाह, गुनाह मतलब हमारे जो गलत कर्म है वो, बाबे मतलब होता है अध्याय, यानी कि जो लेखा जोखा है उसको कहा जाता है। तो रात गए गर्दू पे फरिश्ते बाबे, फरिश्ते बाबे यानी खाका, लेखा जोखा, गुनाहों का गुनाह, जग यानी संसार का खोले हैं। कवि कहते हैं कि प्रेमी को अपनी प्रेमिका इस तरीके से आ, याद आ रही है, तुम ऐसे याद आते हो जैसे अंजुमन मय में रिंदों को, शराबियों को, जैसे कि शराब खाने में बैठकर शराबियों को शराब याद आती है, वैसे ही जैसे रात गए यानी बीती रात में, रात के समय, गर्दू यानी आसमान में फरिश्ते, फरिश्ते हमारे गुनाहों का, इस संसार का जो गुनाह है, इस संसार ने जितने भी गुनाह किए हैं उसका लेखा जोखा खोले बैठ जाते हैं उनका हिसाब करने को। ऐसे में तू याद आए है अंजुमन मय में रिंदों को, अंजुमन मय शराब खाने में रिंदों को, शराबियों को। तो मय खाने में जिस तरीके से शराबियों को शराब याद आती है, उसी तरीके से जिस तरीके से आसमान में बीती रात में आप देखेंगे आसमान में फरिश्ते जिस तरीके से हमारे गुनाहों का, गलत कर्मों का हिसाब खोले, हमारा लेखा जोखा लिए जग का संसार का बैठे हों। सदके फिराक एजाज़ सुखन के कैसे उड़ा ली ये आवाज़। इन गज़लों के पर्दों में तो मीर की गज़लें बोले हैं, मीर से बहुत प्रभावित थे फिराक जी। तो यहाँ पर फिराक जो है वो स्वयं से ही प्रभावित है कि वो इतनी बेहतरीन रचना कैसे लिख डालते हैं। सदके यानी वारे जाना, सदके फिराक एजाज़ सुखन, एजाज़ सुखन जो लेखन है उनका वो इतना सुख देने वाला है। कैसे उड़ा ली ये आवाज़, मतलब किस तरीके से ये उन्होंने रचनाएं लिख ली हैं। इन गज़लों के पर्दों में, इन गज़लों की आड़ में, पर्दों में यानी आड़ में, इन गज़लों की आड़ में तो मुझे मीर की गज़लें बोले हैं, मुझे मीर की गज़लें याद आती हैं। और इस तरीके से फिराक जी जो हैं स्वयं की ही बड़ाई करते हुए नज़र यहाँ पर आते हैं कि इस तरीके से कैसे वो इतनी सुंदर रचनाएं लिख लेते हैं और इन सुंदर रचनाओं के पीछे उनकी आड़ में तो उन्हें मीर की गज़लें याद आती हैं, यानी उनको मीर की गज़लों के समान ही अपनी गज़लों में समानताएं दिखाई देती हैं। तो सदके फिराक एजाज़ सुखन के कैसे उड़ा ली ये आवाज़। फिराक सदके जाते हैं स्वयं के लेखन पे कि कैसे उड़ा ली ये आवाज़, कैसे उन्होंने ये सुर निकाल लिए, कैसे ये आवाज़ें निकाल ली, यानी कैसे ये सुर बना लिए उन्होंने और ऐसी गज़लें पेश कर दी हैं जिनकी आड़ में उन्हें मीर की गज़लें याद आती हैं।
दोहरा लेते हैं एक बार फिर से इन्हें। ये कीमत भी अदा करे हैं हम बदरुस्ती ए होश हवास, तेरा सौदा करने वाले दीवाना भी होले हैं। बदरुस्ती ए होश हवास मतलब होश हवास में रहकर विवेक से काम लेते हुए कब प्रेमी जो है इस कीमत को भी अदा करने को तैयार है और इस सौदे के चलते वो समाज से दीवाना होने की संज्ञा भी लेने को तैयार है। तेरे गम का पास अदब है, पास अदब यानी सम्मान है, कुछ दुनिया का भी उसे ख्याल है। सबसे छिपा के दर्द के मारे चुपके चुपके रोले हैं। प्रेमी को अपने प्रेमिका द्वारा दिए गए गम का सम्मान है और लेकिन साथ ही उसे दुनिया का भी ख्याल है कि कहीं उसके गम को सुनकर, उसके दर्द को सुनकर वो उसका मजाक ना बना दे, इसलिए वो उस गम को छुपाकर चुपके चुपके ही रो लेता है। फितरत का कायम है तवाज़ुन आलमे हुस्न इश्क में भी, उसको उतना ही पाते हैं खुद को जितना खोले हैं। फितरत का कायम है तवाज़ुन यानी तवाज़ुन यानी संतुलन, आलम मतलब संसार, हुस्न यानी हुस्न, इश्क में भी हुस्न और संसार, हुस्न और इश्क के संसार में फितरत ही कायम है संतुलन। संतुलन बनाए रखने के लिए यही फितरत कायम है कि उसको उतना ही पाया जाता है जितना हम उसमें स्वयं को गंवाते जाते हैं, जितना हम अपनी मेहनत उसमें देते हैं। आबो आब अशआर ना पूछो तुम भी आंखें रखे हो, ये जगमग बैतों की दमक है या हम मोती रोले हैं। आबो आब चमक दमक अशआर शेरो शेर न पूछो तुम भी आंखें रखे हो। आंखें रखना यानी कि परखने की समझ रखना। ये जगमग बैतों की दमक है, बैत यानी गज़लें और जगमग यानी उनकी चमक दमक, और हम मोती रोले हैं, मोती के समान लुढ़क जाने वाले चमकने वाले आंसुओं के बूंद। तो कवि कहते हैं कि हमारे गज़ल में और हमारे शेरों में इतनी ही चमक दमक है या फिर हम अपने दिल का दर्द निकाल कर अपनी रचनाओं में डाल रहे हैं और जिसे वो आंसू बनकर अपना दर्द जो है वो निकाल कर रख दे रहे हैं। तो ये परखने की क्षमता तुम रखते हो और ये समझ सकते हो कि ये हमारे शेरों की चमक है या हमारे बैतों की चमक दमक है या फिर हमारे हृदय का दर्द है जो हम मोती रो लेते हैं। ऐसे में तू याद आए है अंजुमन मय में रिंदों को, इस तरीके से तू हमें याद आए है जिस तरीके से शराबियों को मयखाने में शराब याद आती है, जिस तरीके से रात रात बीतने पर आसमान में फरिश्ते संसार के गुनाहों का अध्याय खोले बैठे हों या फिर संसार के गुनाहों का लेखा जोखा लिए बैठे हों। सदके फिराक एजाज़ सुखन के कैसे उड़ा ली ये आवाज़, इन गज़लों के पर्दों में तो मीर की ये गज़लें बोले हैं। फिराक स्वयं के लेखन पर सदके जाते हैं कि उन्होंने कैसे ये सुर बना लिए और इन इस तरीके से उन्हें इन गज़लों की आड़ में मीर की गज़लें याद आती हैं कि उनमें उन्हें मीर की गज़लों जैसा स्वाद आता है।